हेलो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे how to manage our order in WooCommerce store. Okay, तो अभी तक जो है हमने पूरी वीडियो डिस्कस कर ली, हमने कंप्लीट WooCommerce डिस्कस कर लिया, हमने प्रोडक्ट्स बनाना सीख लिया, हमने सेटिंग्स सीख ली, टैक्स, शिपिंग एंड एक्सेट्रा। ठीक है, तो अभी तक जो है मैंने आपको प्रोडक्ट ऑर्डर्स जो है वो मैनेज करना क्यों नहीं सिखाया, बिकॉज सबसे पहले रीज़न जो इसके लिए था कि हमारे पास स्टोर पे पहले कोई ऑर्डर नहीं था, और ऑर्डर इसलिए नहीं था क्योंकि प्रोडक्ट नहीं था। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमने प्रोडक्ट क्रिएट किया, हमने सीरीज़ कंप्लीट करी एंड देन फिर मैंने खुद से एक ऑर्डर प्लेस किया जिसका स्टेटस आप देख सकते हो कि कैंसल्ड है अभी मेरी वेबसाइट के ऊपर। ठीक है, और उस ऑर्डर को जो है मैं आपको मैनेज करना सिखा रहा हूँ। ठीक है, because it's out almost it's a final step. ठीक है, पहले आपके पास प्रोडक्ट होना ज़रूरी है, आपकी सेल होना ज़रूरी है, आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी, कूपन्स, ये सब चीज़ें आपके पास होना ज़रूरी है। देन आप जो है वो ऑर्डर्स पे आते हो। ठीक है, तो इसलिए जो है मैं ऑर्डर को बिल्कुल लास्ट की वीडियोस में जो है मैं डिस्कस कर रहा हूँ। तो अभी चलते हैं हम इसको कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो देखो ये नॉर्मल एक पोस्ट पेज की तरह आपको जो डिस्प्ले हो रहा है। ठीक है, तो अभी देखो इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ से बल्क एक्शन देखने को मिल रहा है, मूव टू ट्रैश। अगर आपको कोई ऑर्डर को ट्रैश करना है, आपको डिलीट करना है, तो आप यहाँ से कर सकते हो। आप ऑर्डर्स के स्टेटस चेंज कर सकते हो, change status to processing, change status to hold के लिए, okay, change status to completed, change status to cancel. ठीक है, यहाँ से आप जो है बल्क में ये एक्शन कर सकते हो। आप मल्टीपल ऑर्डर यहाँ से सिलेक्ट कर दीजिए। ठीक है, एंड देन जो है वो आप एक्शन अप्लाई कर सकते हो उस पर्टिकुलर ऑर्डर के ऊपर। ठीक है, आप कुछ स्पेसिफिक डेट वाइज जो है वो आप ऑर्डर से देख सकते हो, जैसे मंथ वाइज आप देख सकते हो मोस्टली। तो आप दिसंबर के अगर आपको ऑर्डर देखने हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड दिसंबर के ऑर्डर आप यहाँ से देख सकते हो। ठीक है, देन कस्टमर वाइज अगर आपको ऑर्डर देखने हैं तो आप यहाँ से कस्टमर सर्च कीजिए एंड देन फिल्टर कर दीजिए। ठीक है, तो ये हो गया हमारा आउटर जो पैनल था। अब मैं इंटरनली ऑर्डर के अंदर चलता हूँ कि ऑर्डर के अंदर को आपको क्या-क्या स्टेप्स जो है वो करने होते हैं और आपको क्या-क्या देखने को मिलता है। तो आप यहाँ देख सकते हो ये ऑर्डर आईडी है मेरे पास, सबसे पहले ऑर्डर आईडी यहाँ पे मिल रहा है मेरे को। ठीक है, उसके बाद इसकी जो डेट कब ये ऑर्डर क्रिएट हुआ था, टाइम, ठीक है, इसका स्टेटस क्या है, कैंसल्ड है या प्रोसेसिंग में है, पेंडिंग में है, क्या है। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो और ये स्टेटस आप चेंज भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। ठीक है, एंड देन जो कस्टमर का ईमेल आईडी जो मेरे को देखने को मिल रहा है या नाम मेरे को जो देखने को मिल रहा है वो यहाँ से देखने को मिल रहा है। ठीक है, खुद ही मैंने ऑर्डर प्लेस किया था तो ये मेरा ही नाम और एड्रेस आ रहा है।
ठीक है। वैसे ही मेरे को बिलिंग देखने को मिल रहा है और कस्टमर का शिपिंग मेरे को यहाँ देखने को मिल रहा है। मैंने क्या क्या आइटम्स डाले थे, उसकी क्या कॉस्ट थी, कितनी क्वांटिटी थी, उसके ऊपर क्या जीएसटी लगा, ये सब मेरे को देखो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। कौन सा शिपिंग मेथड यूज़ हुआ, ठीक है। एंड कंप्लीट का, कंप्लीट ऑर्डर का जो टोटल बना वो कैसे बाइफिकेट हुआ है आपके कार्ट के ऊपर या आपके चेकआउट के ऊपर, तो वो सब आपको यहाँ से देखने को मिल जाता है, ठीक है। अगर आपको ऑर्डर को रिफंड करना है तो आप यहाँ से ऑर्डर जो है वो रिफंड भी जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ में जो है वो राइट साइड में हमें यहाँ पे ऑर्डर एक्शंस देखने को मिलते हैं। ऑर्डर एक्शंस लाइक कि मेरे को यहाँ से ईमेल या इनवॉइस जो है वो कस्टमर को दोबारा से मेल करना है, ठीक है। रिसेंड ऑर्डर नोटिफिकेशन, अगर आपको न्यू ऑर्डर की नोटिफिकेशन जो है वो आपको कस्टमर को देनी है तो आप यहाँ से वो नोटिफिकेशन भेज सकते हो। रीजनरेट डाउनलोड परमिशन, अगर आपको डाउनलोडेबल प्रोडक्ट आपने आपके पास कोई है और उसकी परमिशंस आपको दोबारा से रीजनरेट करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हो, ओके। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आप इनमें से कोई भी चीज़ जो है वो अप्लाई करते हो अपने ऑर्डर के ऊपर तो आपको क्या करना है, आप इसको अपडेट नहीं करेंगे क्योंकि अपडेट से कुछ नहीं होगा, आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना पड़ेगा, तभी जो है आपका ईमेल जाएगा, इनवॉइस, आपका रिसेंट न्यू ऑर्डर जो नोटिफिकेशन तभी रिसेंड होएगी और रीजनरेट आपकी तभी होगी डाउनलोड परमिशंस जब आप इस बटन पे साथ में क्लिक करोगे, ओके। उसके बाद इसको अपडेट कर दोगे क्या एक्शन आपने किया था। उसके बाद आता है आपका ऑर्डर नोट्स। आप यहाँ पर्सनल यूज़ के लिए जो है वो ऑर्डर नोट डाल सकते हो, आपको कोई भी नोट डालना है, या आप कस्टमर के लिए जो है वो नोट छोड़ सकते हो। तो आप नोट टू कस्टमर करेंगे और यहाँ लिख देंगे, जो नोट जो है वो उसके अकाउंट पेज में उसके ऑर्डर के ऊपर जो है वो अपीयर हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप मैंने जो है आपको इनफ इन्फॉर्मेशन दी है ऑर्डर मैनेज करने से रिलेटेड, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much for watching.